नमस्कार आज हम दुली मूंग की दाल के नाचो चिप्स बनाएंगे इसके लिए मैंने एक बाउल ये दुली मूंग की दाल ली इसको तीन घंटे भूआ आधा कप गेहू काटा आधा कप मैदा कलोंजी है चाट मसाला पिसा जीरा हल्दी चिली फ्लैक्स काली मिर्च कुटी ह हुई है नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग लेंगे अजवाइन और एक शिम्मच तेल सबसे पहले हम मूंग की दाल को बिल्कुल फाइन पेस्ट बनाएंगे इसको एकदम महीन पीसना है और इसको हम छोटे से चटनी वाले जार में इसमें हम पीसके इसको तयार करेंगे दाल पीसके तयार कर लिए बिल्कुल फाइन पीस ही है एकदम देखिए इसमें हमने पानी का प्रियोग बिल्कुल नहीं किया है टर्ण ले लेके पीसेंगे तो यह आराम से पिस जाती है यह देखिए बिल्कुल फाइन पेस्ट बनाया है इसका अब दाल हमारी पिस गई है इसके माटा तैयार करेंगे इसमें हम ग्यम काटा डालेंगे अब यह आधा डालेंगे जरुवत के हिसाब से ues डालेंगे कि हमें पानी से नहीं इसी डाल से हमको आटा लगाना है कुप कडा माटा लगाना है और यह देल डाल देंगे काली मिर्च, अजवाइन, नमक, हल्दी, चाट मसाला, पिसाजीरा, कलोंजी, चिली फ्लेक्स, अब माटा त्यार करेंगे, जितने हम पो जरूरत होगी, इतना हमाटा इसमें मिलाएंगे, यह सब आटा हमारा, इसमें सब आटा और मैदा हमारा लग गया इसमें, और अब इसको हम अच्छी तरह से माण के त्यार कर लेंगे इसको, यह देखे हमारा आटा मढ़के त्यार हो गया, देखे कितना अच्छा, ऐसा ही आटा हमको चाहिए, यह देखे, अब हम इसको 15-20 मिनिट के लिए रख देंगे, फिर बनाना शुडू करेंगे, जब तक यह सेट हो जाएगा, 15-20 मिनिट हो गए, आटा हमारा सेट हो गया, लोई काट लेंगे, इस तरह से, इसको हम चिपना करेंगे, आटों में घसल के, यह देखे, इस तरह हम लोई लेली और हमको थोड़ा साम मैदा लगा लेंगे, इसमें, और इसको साफ कर देंगे, आमाराम से हम इसको बेल पाएंगे, हमको बेल के त्यार करने है, यह देखे, बेल के त्यार कर लिया हमें, और इसको हमने, इतना पतला बेला है, ना पतला है, और ना ही यह मोटा है, हम इसको होल कर लेंगे, जिससे हमारा फूल है नहीं, इसलिए हमको इसको होल कर लेना, एक फूक से, यह देखे, मैंने इसको होल कर लिया है, दोनों तरफ कर लिया है, और हम इसको काटेंगे, हमारे कटके त्यार हो गए, और हम इसको सेंखेंगे, हमारी गर्म है, मीडिया माच पर ही हमें इसको सेंखना है, कर लियुक, आस उनको मीडियू में रखने है, यह मीडिया सिख जाएंगे, करें हम इसको पलते लिए, यह की अधुलत देले, जाएंगे, अधुलत देलेे, करें ने सिख देले, त्याएंगे, अधुलत देले, और इसी तरह से हम आपने सभी सेख लेंगे देखिए हमारी धुली मूंकी दाल के नाचो चिप्स बनकर बिल्कु तयार हैं बहुत ही चटपटे मसालेदार बने हैं आप भी बनाईए अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करिए शेयर करिए और स मस्का